कर भला तो हो भला। एक बेरोजगार शिक्षक था। वो नौकरी तलाशने के लिए काफ़ी कोशिश कर रहा था, लेकिन उसे नौकरी मिल ही नहीं रही थी। यह शिक्षक भगवान में बहुत आस्था रखते थे। अपने साथ कुछ अच्छा हो या बुरा हो, सारी बातें भगवान से किया करते थे। कुछ अच्छा होता तो धन्यवाद देते और कुछ बुरा होता तो भगवान से शिकायत भी करते। उनका अभी स्ट्रगल का दौर चल रहा था, तो वे भगवान से शिकायत करते रहते थे। कहते कि भगवान मुझे नौकरी क्यों नहीं दिलवाते हो, क्यों मुझे परेशान करते हो। थोड़े दिनों बाद ही शिक्षक को एक कस्बे में सरकारी नौकरी लगी। शिक्षक ने तुरंत भगवान को धन्यवाद दिया और उनका आभार माना। लेकिन दिक्कत ये थी कि स्कूल गांव में था और उनका रहने का इंतज़ाम कस्बे में किया गया था। उनके मकान से स्कूल तक का अंतर पाँच किलोमीटर था। शुरुआती दिनों में पैसे ना होने की वजह से उन्हें अक्सर इतना लंबा अंदर पैदल ही चलना पड़ता था। कभी-कभी उन्हें रास्ते में कोई वाहन दिख जाता तो उसे लिफ्ट मांग लिया करते, लेकिन ऐसा बहुत कम होता था। शिक्षक ने तय किया कि सबसे पहले वे पैसा जमा करके एक मोटरसाइकिल लेंगे। उन्होंने बड़ी कर कसर करके पाई पाई जोड़कर कुछ ही महीनों में मोटरसाइकिल लेने के लिए पैसे जुटा लिए और एक अच्छी सी मोटरसाइकिल खरीदी। अब उनका जीवन थोड़ा आसान हो गया था। उन्होंने फिर से भगवान को धन्यवाद दिया। उन्हें अपना पूरा समय अच्छे से याद था। उन्हें इतनी दूर तक चलने की तकलीफ़ भी याद थी, इसीलिए वे स्कूल आने के समय और वापस घर जाने के समय हमेशा किसी ना किसी ज़रूरतमंद को अपनी मोटरसाइकिल पर बैठाकर लिफ्ट दिया करते थे। कभी किसी छोटे बच्चे को स्कूल छोड़ दिया, कभी किसी बूढ़े को लिफ्ट दे दी तो कभी किसी किसान को शहर छोड़ दिया। इस तरह से शिक्षक आ रहे हों या जा रहे हो, कोई ना कोई उनके पीछे बैठा ही मिल जाता था। लोग उनकी बाइक को अब दूर से ही पहचानने लगे थे, क्योंकि हर कोई जानता था कि अगर उनकी बाइक आते दिख गई तो लिफ्ट ज़रूर मिल जाएगी। लोगों की मदद करके शिक्षक को भी बहुत अच्छा लगता था। एक दिन शिक्षक स्कूल ख़त्म करके अपने घर को जा रहे थे। उस दिन कुछ ऐसा हुआ कि उसे लिफ्ट मांगने वाले कोई भी नज़र नहीं आए। आधे रास्ते तक पहुंचने पर एक आदमी ने उनसे लिफ्ट मांगी। शिक्षक ने तुरंत उस आदमी को बैठने के लिए अपनी बाइक रोक दी। उस आदमी को बैठाकर शिक्षक अपने रास्ते चल पड़े। थोड़े दूर सुनसान जगह आने पर उस आदमी ने शिक्षक के पीठ पर चाकू रखा और उनसे कहा, अब ये बाइक मैं चला लूँगा, आप नीचे उतर जाइए और मेरा पीछा मत कीजिएगा। शिक्षक को लगा आज तो बुरा फंस गया। फिर भी शिक्षक ने कहा, दोस्त तुम चाहे तो ये बाइक ले लो, जहाँ जाना है चले जाओ, लेकिन इस बात का जिक्र कभी किसी से मत करना, क्योंकि इस रास्ते पर वैसे भी बहुत कम लोग गाड़ियों से जाते हैं और उनमें से भी बहुत कम लोग किसी को अपने साथ बैठाते हैं। अगर इस बात का पता लोगों को चल गया तो वे दूसरों को लिफ्ट देना बंद कर देंगे। उन लोगों का एक दूसरे पर से भरोसा उठ जाएगा। मैं भी इस बात का ज़िक्र किसी से नहीं करूँगा। शिक्षक की बातें सुनकर एक बार तो उसे लुटेरे का दिल भी पसीज गया, लेकिन फिर उसने सोचा कि मैं कहाँ इसकी बातों में आ रहा हूँ। उसने बाइक ली और वहाँ से चलता बना। शिक्षक जैसे तैसे फिर पैदल चलकर अपने घर तक पहुँचा और घर पहुंचकर भगवान से शिकायत करने लगा, क्या भगवान फिर से मुझे वहीं पर लाकर खड़ा कर दिया। शिक्षक उस रात बिना खाना खाए ही सो गया। सुबह शिक्षक जब नींद से जागा तो उसने देखा कि उसकी मोटरसाइकिल उसके आँगन में खड़ी है और उस पर एक चिट्ठी चिपकी हुई है। शिक्षक ने बड़े आश्चर्य से अपनी बाइक से उस चिट्ठी को निकाला और उसे पढ़ने लगा। चिट्ठी उसी चोर ने लिखी थी जिसने उनसे ये बाइक छीनी थी। उसने लिखा था कि मास्टर जी, मुझे माफ़ कर दीजिए जो मैंने आपकी बाइक चुराई। ये बाइक तो कुछ सेलिब्रिटी की तरह है। जैसे लोग किसी बड़े सेलिब्रिटी को दूर से ही पहचान लेते हैं, उसी तरह हर कोई दूर से ही इसे पहचान ले रहा है। मैं जहाँ भी जा रहा था, लोग मुझे रोककर इसके बारे में पूछते थे और तरह तरह के सवाल करते थे। मैं इस बाइक को क्यों चला रहा हूँ, ये मास्टर जी की बाइक है, आपके पास क्या कर रही है। मैं बहाने बनाते बनाते थक गया, लेकिन लोग सवाल करते करते नहीं थके। मुझे पक्का यकीन है, अगर थोड़े दिन ये बाइक मेरे पास रही तो मुझे ज़रूर जेल जाना पड़ेगा, इसीलिए मैं ये बाइक आपको वापस लौटा रहा हूँ। चिट्ठी पढ़ते पढ़ते मास्टर जी की हँसी छूट गई और उन्हें यकीन हो गया कि उन्होंने जितनी भी भलाई की है, उनका फल भी उनको भला ही मिला है। उन्होंने फिर से भगवान को धन्यवाद दिया और फिर से लोगों की मदद में लग गए। आशा करती हूँ आप सभी लोगों को हमारी ये कहानी पसंद आई होगी। आप लोगों को अगर हमारी ये कहानी पसंद आई है, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल वानी वॉइस को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।